मैं आज का कलेक्शन दे देता हूं दोस्तों बाइदावे बहुत मज़ा आ गया लाइव सेशन में थैंक्यू यार आप लोगों ने अच्छा प्यार दिया और हां कुछ लोगों को शिकायते मुझसे कि यार मैं जादा देर के लिए नहीं आता हूं ऐसा नहीं है यार वन आव पॉर में तो चलो वेदा के बारे में बात करते हैं भाई एक पॉंट सेवन फाइव करोड बिजनेस इसका होने के चांसे से आज 1.75, पॉन है 2 करोड पे आ गई भई वेदा, यह अच्छी बात नहीं है, सिगनल अच्छा नहीं है, यह 1.6 करोड से लेके 1.75 करोड आएगी, यानि कि 2 दिन में 8 करोड, यह बहुत बुरा कलेक्षन है यार, चलो खेल-खेल में के बारे में बात कर लेके, हाँ, खेल-खेल में, अर्ली एस्टिमेट 1.9 करोड से लेके 2 करोड, 2 करोड हो रहा है भाई आज, 7 करोड यार 2 दिन में, वो तो वेदा ने पहले दिन वो अच्छा बाजी मार लिया, इसलिए थोड़ा है, वरना वेदा अभी भी आगे है वैसे, दो दिन में 8 करोड है वेदा दो दिन में 7 करोड है खेल-खेल में वेदा का बजट है 60 करोड खेल-खेल में का है 100 करोड मुझे लगता नहीं दोनों भी फिल्में 40 करोड के उपर करे गिया दोनों भी फिल्में फ्लॉप लग रही ही मुझे हाँ वेदा के बारे में भी अब मैं थोड़ा चेंज हो गया भाई क्योंकि लग नहीं रहा है कि वो फिल्म ही कुछ कर पा रही है स्त्री का इंपक्ट ही इतना है भाई और जो बोलेंगे मुझे डे थ्री का अपडेट दो भाई डे थ्री का स्पेशल वीडियो थोड़ी देर बाद तुरंत आएगा वो फॉलो कर ले ना उस वीडियो को स्त्री टू 30 करोड कर रही आज भाई 30 करोड आज भी हो गया मैंने बोला था 30 करोड कर सकती है 30 से लेके 32 करोड यानि कि दो दिन में 92 करोड से लेके 93 करोड कलेक्शन हो रहा है नेट कलेक्शन भाई दो दिन में खाली अपने आप में ये बहुत बड़ी बात नहीं है और कलकी के बारे में वो अपडेट मैं दे दूँगा थोड़ी धेर बाद ओके चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लिजेगा थैंक यू